Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे येस BHU की। सो, इनकी तरफ से एक नोटिफिकेशन आया हुआ है जो I think आपने देखा होगा, तो उसी में कुछ बातें डिस्कस की गई हैं जो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो, इसमें येस रिजल्ट की डेट से रिलेटेड और बाकी भी कुछ कुछ बातें हैं जो मेंशन की गई हैं। सो, चलिए इसे देखते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ चीज़ें लिखी हुई है, बट ये जो टेबल है उसमें कुछ इश्यूज़ बताए गए हैं और फिर उससे रिलेटेड जो इनका डिसीजन है वो भी मेंशन है। So first of all, as you can see, जो पहला इशू है that the that some of the departments were not able to open download some of the research proposals submitted by the candidates. तो आपको पता है आपने प्रपोजल्स और बाकी डॉक्यूमेंट्स सबमिट किए थे, तो कुछ डिपार्टमेंट्स में इशू हो रहा था उन्हें ओपन करने में, ठीक है। तो उससे रिलेटेड यहाँ पे अपडेट या रिजोल्यूशन ये है कि आपको बोला जा सकता है कि इस पर्टिकुलर ईमेल आईडी पे आप अपने रिसर्च प्रपोजल्स या बाकी जो भी डॉक्यूमेंट हैं जो उन्हें क्लियरली नहीं दिख रहे हैं या कोई इशू है वो फिर से भेजने को आपसे कह सकते हैं। एंड इसके बाद वाली लाइन भी आप पढ़िए, जिस जो कि ये है कि बाकी जो भी केसेस हैं, जैसे अगर क्लैरिटी नहीं है तो आपको भेजने को बोला जा सकता है, बट और कोई भी इशू है कि जैसे आप खुद अपलोड नहीं कर पाए हो प्रपोजल्स पोर्टल पे या मेल के थ्रू जो भी रहा हो, तो अगर कोई ऐसा इशू रहा है तो आपको एबसेंट ही ट्रीट किया जाएगा, ठीक है। Then दूसरा इशू ये है कि candidates who could not give interview, schedule date था बट नेटवर्क के कुछ इश्यूज़ की वजह से आप नहीं दे पाए और फिर आपने रिक्वेस्ट किया हो एंड ऑल, ठीक है। तो उसके केस में ये है resolution that it was resolve that such candidates may be asked. तो आपको बोला जा सकता है कि आप फिर से एक फ्रेश इंटरव्यू दें और आपके डिपार्टमेंट के द्वारा आपको डेट और टाइमिंग वगैरह स्लॉट आपके प्रोवाइड किए जाएंगे and then their marks will be uploaded on the portal, right. ये है सेकंड इशू जो कि कुछ कैंडिडेट्स को ऑब्वियसली रहा होगा and in fact I even know कि कुछ लोगों को ऐसा इशू हुआ है। Then third है that departments where the process of examining the candidates is still pending. जैसे कि कुछ आपको पता है मेन डिसिप्लिन्स के कॉल लेटर इशू नहीं हुए थे, तो ऐसे कोई भी इशू की वजह से जब आपका जो पूरा प्रोसेस है वो पेंडिंग है, ईदर पार्शियली और completed and also with regard to allied disciplines where the call letter have not been issued, तो इस केस में क्या किया गया है रेजोल्यूशन या डिसीजन क्या है। So it was resolved that such departments may complete their process evaluating the candidates between 1st to 7 July. तो ऐसे जो भी डिपार्टमेंट्स है फर्स्ट से सेवन जुलाई के बीच में उन्हें ये सारे प्रोसेस को कंप्लीट करना होगा, इवैल्यूएट करना होगा कैंडिडेट्स को। Then the department जहाँ पे कॉल लेटर इशू नहीं हुए और अभी उनका इंटरव्यू नहीं हुआ है, तो उसमें बोला गया है कि बीस जून तक कॉल लेटर इशू करने होंगे। So they may issue the call letters latest by twenty June, so that जो भी इंटरव्यू है वो हो सके एक से जुलाई के बीच में, सॉरी एक से सेवन जुलाई के बीच में।
तो आप में से जिसका भी इंटरव्यू नहीं हुआ है फर्स्ट टू सेवन्थ जुलाई का ये टाइम पीरियड दिया गया है, विंडो दी गई है कि आपका इंटरव्यू इस पर्टिकुलर पीरियड में, इस वीक में होगा, राइट right? उसके बाद है such departments after verifying the marks of various components on the portal may declare the results around tenth of July. तो इन सभी डिपार्टमेंट्स, ऐसे जो भी डिपार्टमेंट्स हैं वो सेवन तक में अपना प्रॉपर इंटरव्यूज़ कंडक्ट कराएंगे। उसके बाद अराउंड टेंथ जुलाई तक उन्हें इंटरव्यू का या प्रॉपर जो रिजल्ट है वो देने को बोला गया है। The result of such departments may be published and asked the candidates to deposit their fee. And seventeenth July तक आपको फ़ी डिपॉजिट करने का जो चांस है वो मिलेगा। दैट इज़ जो सेलेक्टेड कैंडिडेट्स होंगे लिस्ट आने के बाद उनके बारे में है ये। उसके बाद यही है, further it was also decided that the result of RET exempted for the term semester 2020 and March 2021 in all the department center schools after thoroughly checking the academic record, marks of the research proposal and the interview may be declared on 10th of July and ask the candidates to deposit their fee. तो टेंथ ऑफ जुलाई तक सारे ही डिपार्टमेंट्स के जो रिज़ल्ट हैं वो आ जाएंगे, बट अभी ऑब्वियसली मे बी डिक्लेयर्ड लिखा है, बट हाँ टेंथ जुलाई की एक डेट दी गई है और जिनका इंटरव्यू नहीं हुआ है किसी भी रीज़न से उनका फिर से होगा, जिनके इशू ही नहीं हुए हैं एडमिट कार्ड या कॉल लेटर। एंड कुछ लोगों ने, कुछ कैंडिडेट्स ने कुछ डिपार्टमेंट्स में रिसीव किए थे मेल कि इंटरव्यू पोस्टपोन कर दिया गया है, तो फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में आपका इंटरव्यू होगा एंड टेंथ जुलाई तक बाकी जो भी रिजल्ट्स हैं वो आएंगे। सो यस, ये था अपडेट एंड आई होप कि अभी आपको क्लैरिटी मिल गई होगी। ये ऑफिशियल नोटिस है एंड बाकी जो भी अपडेट होता है वो हम देखेंगे। होपफुली टेंथ जुलाई तक सारे डिपार्टमेंट्स का रिजल्ट आ जाएगा और ट्वेंटी जून तक आपके एडमिट कार्ड्स या कॉल लेटर्स इशू होंगे। सो, अगर ट्वेंटी जून तक लिटरली आपके कॉल लेटर इशू हो जाते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। और बाकी कोई और इशू है तो आप बता सकते हैं। एंड येस, तो ये था कुछ clarification from this particular institution या यूनिवर्सिटी। सो होपफुली अभी जल्दी ही हम रिजल्ट देखेंगे, टेंथ जुलाई को डेट दी गई है। So that is it for today. ये थे अपडेट्स, ये थे वीडियो और ये थी information. Thank you so much for watching.